बिग बॉस के सेट से सबसे बड़ी update सबसे पहले आप लोगों के लिए लेकर आया है यारों का यार होस्ट राहुल भोज। नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। चलिए बात कर लेते हैं आज के बिग बॉस में लाइव क्या चल रहा है। आप लोगों को हैरान कर देगी ये बात जिस तरीके से मैं जो बातें आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहले और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, हम सबको पता है कि आज कोई ना कोई एक बंदा या बंदी इविक्ट हो जाएगा। जी हाँ, क्योंकि बिग बॉस ने एक ऐसा खेल खेल डाला जिसके चलते यहां पर कंटेस्टेंट्स को उल्टे वोट मिल रहे हैं। मतलब कि अरमान को सबसे ज्यादा वोट मिल रहे हैं, जबकि अरमान हम सबको पता है कि लोग उन्हें पसंद नहीं करते हैं। कटारिया आर्मी से लेकर सना मकबूल फैन, साई केतन, ये सब मिलकर अरमान को ही वोट कर रहे हैं। और अरमान को वोट करने का सबसे मेन उपाय ये है क्योंकि अरमान को इविक्ट करना। और बिग बॉस ने भी टर्म्स एंड कंडीशन ऐसी रखी है कि जिसको सबसे ज्यादा वोट मिलेंगे वो बंदा या बंदी इविक्ट हो जाएगा। ऐसे में लवकेश के फैंस ले लीजिए या एलविश भाई ले लीजिए, ये सब मिलकर जो है किसको वोट कर रहे हैं हम सबको पता है। अब यहां पर सबसे बड़ी और मेन इंपॉर्टेंट बात है कि Munawar फारूकी को भेजा गया है। अब Munawar को क्यों भेजा गया है? इस सीजन की शुरुआत में स्टेज पे Munawar की होस्टिंग हुई थी और आपको याद होगा तो anilkapoor साहब को उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था। अब Munawar BiggBoss का विजेता है, ट्रॉफी जीत चुका है और ऐसे में मुझे वो पल याद आ गया कि भैया Munawar जिस तरीके से Munawar आया है वो किसी ना किसी एक कंटेस्टेंट को अपने साथ लेकर जाएगा। मतलब कि आया हूं तो लेकर तो जाऊंगा वाला जो हिसाब है क्राइम मास्टर गोगो का, वैसे ही कुछ Munawar का हिसाब किताब होगा, ऐसा देख के लग रहा है। वैसे आपको बता दूं तो पास के सीजन में करण कुंद्रा भी आए हैं और उससे पहले निया शर्मा भी आई थी, अगर आपको याद होगा तो। सो बेसिकली इस तरीके से बिग बॉस के घर में Munawar फारूकी की एंट्री हुई है। अब Munawar मेरे हिसाब से वो किसी ना किसी को लेकर जाएंगे, किसको लेकर जाएंगे पता नहीं। आपको क्या है कहना, कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। चलता हूं यारो, अपना ख्याल रखें।